नमस्कार, न्यूज़ टाइम समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं सर्वेश कुमार सिंह। समाचार में सबसे पहले हेडलाइंस, फिर समाचार विस्तार से। देखते हैं हेडलाइंस। प्रधानमंत्री मोदी ने लगवाया कोरोना का टीका। यूपी में एक साल बाद खुले प्राइमरी स्कूल। रसोई गैस के फिर बढ़े दाम, पच्चीस रुपये महंगी। पीएम मोदी ने बताई देश में एक और कृषि क्रांति की जरूरत। भगोड़े मेहुल चौकसी की मुसीबत बढ़ी। चीन की करतूत उजागर, ग्रिड फेल करने की थी साजिश। बंगाल चुनाव से पहले भाजपा का गंभीर आरोप। वाराणसी में जेपी नड्डा ने किए बाबा विश्वनाथ के दर्शन और पूजन। मिर्जापुर में जहरीली शराब पीने से चार लोगों की मृत्यु। कानपुर देहात में सिपाही के पति ने दो बच्चों को जिंदा फूंका। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वैक्सीन लगवाई है। आज सुबह उन्होंने स्वयं ही ट्वीट करके कोरोना वैक्सीन लगाए जाने की जानकारी दी। प्रधानमंत्री मोदी एम्स गए और वहां उन्होंने कोरोना का टीका लगवाया। प्रधानमंत्री ने स्वदेशी कंपनी भारत बायोटेक से निर्मित कोवैक्सीन टीका लगवाया है और उन विरोधियों के तमाम सवालों को और प्रश्नों के उन्होंने उत्तर दिए हैं जो लोग स्वदेशी टीके पर सवाल उठा रहे थे। प्रधानमंत्री ने भारत बायोटेक का टीका इसीलिए चुना क्योंकि यह पूर्णतः स्वदेशी टीका है, भारत में ही निर्मित हुआ है। उत्तर प्रदेश में आज से प्राइमरी स्कूल खुल गए हैं। आज एक मार्च को बच्चे एक साल बाद विद्यालयों में गए। विद्यालयों में खुशी का माहौल था। जगह जगह बच्चों का स्वागत किया गया, विद्यालयों को सजाया गया, बच्चों की आरती उतारी गई और बच्चे और शिक्षक सभी मास्क लगा कर पहुँचे। हालांकि आज उपस्थिति अपेक्षाकृत काफ़ी कम रही। देश में रसोई गैस के दाम एक बार फिर बढ़े हैं। रसोई गैस के सिलेंडर पर पच्चीस रुपये की बढ़ोतरी की गई है। इसके पहले दिसंबर में ही रसोई गैस के दाम बढ़े थे। अब रसोई गैस आठ सौ उन्नीस रुपये की हो गई है। इससे परिवारों का बजट एक बार फिर गड़बड़ाता नज़र आ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में एक और कृषि क्रांति की ज़रूरत बताई है। उन्होंने कहा है कि देश में पोस्ट हार्वेस्ट क्रांति होनी चाहिए और यह क्रांति फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में हो तो किसानों को लाभ होगा। उन्होंने कहा कि देश में कृषि उत्पादन, अन्न उत्पादन बढ़ा है, लेकिन इसकी फूड फूड प्रोसेसिंग की प्रक्रिया उस गति से तेज़ नहीं हुई है, उस गति से नहीं बढ़ी है जितनी कि बढ़नी चाहिए थी। पिछले तीन चार दशक में इस पर वो काम नहीं हुआ जो होना चाहिए था। यह कार्य अब किया जाना चाहिए। इससे किसानों की आय दोगुनी होगी, आय बढ़ेगी और गांव की स्थिति में सुधार होगा। पीएनबी बैंक घोटाले के आरोपी मेहुल चौकसी की मुश्किलें बढ़ गई हैं। उनकी नागरिकता रद्द कर दी गई है। ये विदेश में छिपकर रह रहे थे। एंटीगुआ और बारबुडा दोनों देशों ने उनकी नागरिकता रद्द की है। इसके बाद उनको भारतीय कानून के सामने अब पेश होने की स्थिति हो गई है और भारतीय एजेंसियां अब उनको आसानी से भारत में लाकर कानून के सामने खड़ा कर सकती हैं। चीन अपनी करतूतों से बाज नहीं आ रहा है। उसकी एक और करतूत उजागर हुई है। यह करतूत है उसकी पिछले दिनों 12 अक्टूबर को बम्बई में जो ब्लैकआउट हुआ था, ग्रिड फेल हुआ था, उसके पीछे चीन की साजिश उजागर हो रही है। इस साजिश के संकेत वाशिंगटन पोस्ट समाचार पत्र ने दिए हैं। उसने लिखा है कि गलवान घाटी के समय जब भारत ने चीन को करारा जवाब दिया और चीन को ये लगा कि भारत इस पर दबाव बनाएगा, तो उसने साइबर अटैक करके मुंबई की समस्त विद्युत व्यवस्था ग्रिड्स के माध्यम से फेल कर दी थी और उसकी योजना थी कि वो पूरे देश के ग्रिड फेल करना चाहता था। लेकिन ये साजिश उसकी उस समय भी पकड़ में आ गई थी और भारतीय एजेंसियों ने भी इस बात की आशंका व्यक्त की थी कि ये साइबर अटैक के कारण हुआ है। अब इसी बात की पुष्टि वाशिंगटन पोस्ट ने कर दी है कि 12 अक्टूबर की घटना के पीछे चीन का शातिर दिमाग रहा है। पांच राज्यों में चुनाव की घोषणा हुई है, इसमें पश्चिम बंगाल भी शामिल है। पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा घमासान है। यहाँ भाजपा ने सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस पर आरोप लगाया है कि उसने चुनाव में धांधली और गड़बड़ी करने की कोशिश अभी से शुरू कर दी है। भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया है कि वहाँ के कुछ अधिकारी सरकारी कर्मचारियों से उनकी वोटर आईडी और उनका आधार और उनका परिचय पत्र ये सब प्राप्त कर रहे हैं और ये सब पोस्टल बैलेट में धांधली के नाम पर किया जा रहा है। इसी शिकायत को लेकर भारतीय जनता पार्टी का प्रतिनिधिमंडल सांसद स्वपन दास गुप्ता के नेतृत्व में कोलकाता के पुलिस कमिश्नर सोमेन मित्रा से मिला है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा दो दिन से वाराणसी में हैं। आज उन्होंने बाबा विश्वनाथ के दर्शन किए, वहां पूजन किया और बाबा विश्वनाथ की गलियों में घूमे, वहां के सौंदर्य कार्यों का भी निरीक्षण किया और वहां विकास कार्यों के निर्देश दिए। उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर से गंभीर समाचार है, वहाँ चार लोग शराब पीने से मरे हैं। देसी शराब के कारण चार व्यक्तियों की मौत हुई है। घटना मिर्जापुर कोतवाली क्षेत्र के एक गांव की है। यहाँ एक देसी शराब के ठेके पर बीती रात कुछ लोगों ने देसी शराब पी थी, जिससे उनकी तबीयत बिगड़ गई। चार लोगों की मौत हो गई, कई लोग गंभीर रूप से बीमार हैं, उनको चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है। माना जा रहा है कि ये जहरीली शराब थी जिसके कारण ये दुर्घटना हुई है। कानपुर देहात से भी एक जघन्य कांड की सूचना है। कानपुर देहात के अकबरपुर क्षेत्र में एक महिला सिपाही के पति ने अपने मकान मालिक के पत्नी और उसके दो बच्चों को जिंदा जला दिया, जिससे दो बच्चों की मृत्यु हो गई और पत्नी गंभीर रूप से घायल है। ग्रामीणों ने दौड़ाकर उसको आरोपी को पकड़ने की कोशिश की तो वो एक वाहन से टकराकर गंभीर रूप से घायल हो गया है। बताया जाता है कि महिला सिपाही का पति मानसिक रूप से विक्षिप्त है। पुलिस मामले की जांच कर रही है, शीघ्र कार्रवाई होगी। न्यूज़ टाइम समाचार में आज बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे कुछ ताज़ा समाचारों के साथ। तब तक के लिए मैं सर्वेश कुमार सिंह विदा लेता हूँ। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।